हेलो फ्रेंग्स, वेलकम टू गेट समेशर, आज की इस वीडियो में हम डिस्क्स करने जा रहे हैं, वट इस अ एजेंट, या फिर आप इसको बोल सकते हो, इंटेलिजेंट एजेंट, क्योंकि आर्टिविचल इंटेलिजेंट का जो में ने में वो यही है, कि कैसे हम इंटेल हैं, या फिर कोई प्रोग्राम है, इसको आप क्या बोल सकते हो, एक एजेंट है, तो एजेंट कौन-कौन से ऑपरेशन्स परफॉर्म करता है, उससे आपको और जब़गा क्लियर होगा आइडिया, और मैं एक्जांपल के साथ आपको एक्स्प्लेन करूँगा, तो एजें अगर हैं, जैसे अगर हैं human being की बात करें, तो human being के पास आख है, नाक है, कान है, skin है, taste buds है, उनके basis पे वो क्या करते हैं, कुछ sense करते हैं, और ये sense जो कर रहे हैं, या जो percept कर रहे हैं, ये percept जो होती है, वो दो तरीके से होती है, एक तो है current, current मतलब जो अभी इसी टाइम प कई ना कई, save की हुई है, जैसे human being जो है, अपने mind में जो है, वो चीज़ें क्या करता है, save करके रखता है, तो वही point यहां पे है, कि सबसे पहला operation क्या करते हैं, sense करते हैं, percept करते हैं, जिनको बोलते है agents, और फिर उस जो perception के basis पे वो क्या करता है, actions perform करता है, लेकिन वो actions perform कै जैसे करता है, उसके लिए यहां पे help करते है, agent programs, agent programs करते क्या है, कि जो आपने current में perception किया, जो अभी अभी आपने sense किया, और अगर वो किसी से मिलता जुलता है, like past में, या नहीं भी मिलता जुलता है, आप उसके basis पे कुछ ना कुछ decision लेते हो, मतलब वहां पे कहीं ना कि agents के अंदर क्या होते है, programs होते है, जो programs help करते है, किसमे actions perform करने में, actions मतलब कि आप कुछ output दे रहे हो, और वो output को हम क्या बोलते है, actuators, और वो किसके basis पे करता है, effectors, effectors मतलब, जैसे human being की अगर हम बात करें, तो human being जो है, action या decision ले रहे है, उस decision के basis पे जो action perform कर रहे है, वो कैसे perform कर रहे है, अपने effectors के तुरू, effectors मतलब, like हमारे जो hands है, legs है, हमारा mouth है, मतलब हम कुछ बोल रहे हैं, ये जो चीजें जो कर रहे हैं, ये सब क्या है, कही न कही हमारे effectors है, मतलब, हम कुछ न कुछ actions perform कर रहे हैं, और actions को हम कहां डाल रहे हैं, दुबारा से environment में ही तो अगर on and every मतलब हम इसको देखें, इस पूरे model को summary करें, तो क्या बनेगा, मतलब agent है, और वो agent सबसे पहले क्या कर रहे है, percept कर रहे है, मतलब जिसको आप बोल सकते हो, sense कर रहे है, तो चाहे वो current है, ये past है, उन दोलों का mix है, उसके basis पे agent program जो है, वो क्या कर रहे है, ए ये जो actions जो है, वो एक तरह से आप क्या बोल सकते हो, एक output है, वो actions again कहा जा रहे है, environment के अंदर ही जा रहे है, और जो perception किया था, वो भी कहा से किया था, आपने environment से ही किया था, तो अगर हम एक simple से example जिसको देखें, let's say, as a human being, अगर हम बात करें, let's say, मैं office के लिए निकल र रही है, और मैंने देखा कि मौसम भी मिरको थोड़ा सा light जो है, वो कम लगी, या मिरको लगा कि जो air है, air का flow थोड़ा अलग रग रहा है, humidity, temperature, मैंने कुछ ना कुछ sense किया अपनी eyes के through, और मुझे लगा कि हो सकता है आज बारिश हो, मतलब हो सकता है कि आज rainy day हो, मतलब मै मैंने सिर्फ sense किया, और उस sense के basis पे मैंने अपनी सारी senses, अपनी सारी perceptions को दे दी, agent program को, agent program क्या है, मतलब आपके mind में अलग-लग जो है, वो programs run कर रहे हैं, वही same programs हम robots में, वही same programs हम machines में डालना चाते हैं, लेकि human being में क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो agent programs है, वो क्या कर रह हैं, तो वो जो एक action perform कर रहे हो, आप यहाँ पर क्या action perform कर रहे हो, कि आप वापीस जा रहे हो, वापीस जाके आपने umbrella उठाई, और वो umbrella carry कैसे करोगे, कहीं ना कहीं अपने हाथों से करोगे, तो वो क्या हो रहा है, मतलब आपके यह जो effectors हैं, और क्या action perform किया, आपने umbrella उ action जो है, वो perform किया, तो यह पूरा का पूरा क्याम क्या है, human being जो है, वो perform करता है, और यही same चीज, हम implement करना चाहते हैं, किस के अंदर, machines के अंदर, robots के अंदर, मतलब, robots जो है, वो खुद अपने दम पे कुछ sense करे, sense करने के बाद, उसके जो अंदर programs run करते हैं, वो कुछ decision लें, और वो decision लेने के basis पे कुछ ना कुछ action perform करें, और फिर उस action से environment के अंदर कुछ ना कुछ change हो, यही काम हम चाहते हैं, robots perform करें, machines perform करें, और उसी को हम बोलते हैं, क्या agents, तो agents का जो goal है, मतलब agents के थो हम क्या achieve करना चाहते हैं, सबसे पहली चीज क्या है, high performance, मतलब, जो agent हम बनाना चाहते हैं, उसकी performance जो है, वो high होनी चाहिए, low performance agent नहीं, हम high performance agent बनाना चाहते हैं, result जो है optimize, मतलब, जो decision ले रहे हैं, और उस decision के basis पे जो action perform करना है, वो output जो है, वो क्या होनी चाहिए, optimize होनी चाहिए, मतलब correct होनी चाहिए, जिसको आप क्या बोल सकते हो, यह word बहुत ज़्यादा use होता है, that is rational action, rational action का मतलब क्या है, right, rational मतलब right, कि हम चाहते हैं कि वो agent जो है, वो action perform कर रहा है, वो action right होना चाहिए, मतलब correct होना चाहिए, यह हम क्या चाहते हैं, यह agents को हम, agents के तुरू हम goal जो है, वो achieve करना चाहते हैं, और आप मानोगे कि already market में, मतलब already, यहाँ पर word में, ऐसे, robots already आ चुके, आपने might be सुना होगा, Sophia के बारे में, या फिर जो, बहुत ही, कूर, के, यू, आ रही करके, मतलब robot जो है, वो already market में है, sony का है, different, different जो है, robot जो है, available है market के अंदर, एक Boston जो है, Google का available है, dynamic करके नाम है, handle जो उसको हम बोलते हैं, तो आ हमने, जैसी हमने घर से कदम बाहर रखा, मतलब, अब हम sense करने की बजाए, जो हमारा agent है, जो robot है, वो sense कर रहा है, मतलब, वो अपने sensors के through क्या कर रहा है, sense कर रहा है, कि हो सकता आज बारिश हो, और उसी के basis पे, वो human being को क्या बोल रहा है, कि आज umbrella लेके जाओ, ये जो action perform कर रहा है, कि वो अपने मुझ से, मतलब, अपने फैक्टर से वो बोल रहा है, अपने फैक्टर से वो अपने human being को, अपने, जो like कह सकते हूँ, मालिक को बोल रहा है, कि आज umbrella लेके जाओ, हो सकता है, आज बारिश हो, तो ये उसने कैसे किया, वही, जो human being करता है, मतलब, sense किय sense के basis पे उसने कुछ decision लिया, और हो decision के basis पे कुछ ना कुछ action perform किया, मतलब, यही चीज़ हम implement करना चाते है, machines के अंदर, robots के अंदर, और यही चीज़ को हम बोलते है, agents, तो agents को हम, यह तो हो गया basic जो aim, जो basic goal है agents के अंदर, लेकिन हम agents को, यहाँ पे मैंने लिखा हुए, peas, peas, P, E, A, S, यह जो है, एक model है, मतलब, जो भी agent हम design करना चाते हैं, उस agent को definitely हम जो भी चीज़ डिजाइन करते हैं, कोई ना कोई model जो है, उसके पीछे जरूर होता है, मतलब, कुछ ना कुछ factors जरूर होते हैं, तो यह जो 4 important factors हैं, कई बर exam के अंदर direct आ जाता है, तो सबसे इस पीज में सबसे पहले है, performance, performance का मतलब क्या है, कि obviously अगर हम let's say बात करें, एक agent है, automatic car, automatic car का मतलब है, कि automatic car में हमें एक autonomous system बनाना चाहते हैं, जैसे human being की भी क्या है, एक autonomous system है, अपने दम पे decision ले रहे हैं, ऐसी हम चाहते हैं कि agent भी क्या हो, autonomous हो, autonomous मतलब, वो sense करें और कुछ ना कुछ action perform करें, लेकिन action जो क्या होना चाहिए, एक right action होना चाहिए, rational action होना चाहिए, तो वही अगर हम बात करें performance, autonomous car की अगर हम बात करें, जो खुद अपने self driving car है, तो उसमें performance हम क्या चाहते हैं, performance हम चाहते हैं, let's say safety, सबसे पहले हम चाहते हैं कि safety मतलब मेरे को destination पे वो safely पहुंचाए, comfortness, time जो है वो proper होना चाहिए, ऐसा नहों कि exceeded होना बहुत जाना time लग रहे है, obstacles जो रास्ते में आ रहे हैं, उसको वो sense करें proper, तो यहाँ पर हम बात करें, तो यह चीज़ी performance हम चाहते हैं, उस agent के थूँ, then environment, environment क्या है, obviously जब car road पे चलेगी, तो road एक क्या है, एक environment है, जो बाकी की cars move कर रही है, same direction में, opposite direction में, वो भी क्या है, environment का part है, जो रास्ते में obstacle जा रहे हैं, पैदल लोग जा रहे हैं, cycle पे जा रहे हैं, यह लोग क्या है, एक environment का part है, then actions, action मतलब क्या है, action क्या हो सकता है, कि left move करना है, steering को right गुमाना है, या फिर आप आपको brake press करनी है, exhalator press करनी है, आपको यह जो actions perform करनी है, यह हम बोल रहे है actions के अंदर, then sensors, sensors मतलब car के अंदर obviously बहुत सारे sensors होंगे, temperature का sensor है, या फिर wiper जैसे अगर उसको लग रहा है कि rainy season है, तो वो wiper अपने आप move करेगा, यह जो सारे sensors है, यह सारे factors जो है हम agent के अंदर ड बनाते हो, तो उसको हम PEAS के basis पे ही, मतलब PE system के basis पे ही हम उसको categorize करते हैं, और design करने की कोशिच करते हैं, तो यह जो है basic overview है, कि agents क्या होते हैं, operations क्या हैं, कैसे perform करते हैं, और artificial intelligence में agents का क्या main role है, तो यह आपको बहुत ज़्यादा help करेगा, last मैं यह आपर बताना चाहता ह types, जो agents के main types हैं, हमारे पास है, simple reflex, model based reflex, goal based agent, utility based and learning agent, तो यह main 5 types हैं agents की, जिनको हम एक एक करके detail में देखेंगे, लेकिन इस video का मेरा main purpose था, आपको एक idea हो जाएं, कि agents होते क्या हैं, क्योंकि बहुत सारे students को confusion रहती हैं, कि agents क्या हैं, तो agents का आपको यहाँ पे clear cut idea मिल जाए कि agents क्या होते हैं, क्या operations perform करते हैं, और AI के अंदर agents का क्या role है, thank you, तो guys अगर आपको यह video पसंद आए, तो please इसको like करें, ज्यादा से यादा share करें and please subscribe my channel, thank you